हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने बहुत ही टेस्टी इंस्टेंट tamatar ka achar बनाया है। आप इसको टमाटर की चटनी भी बोल सकते हैं, बट जो भी है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। जब भी आपको सब्जी में स्वाद नहीं आ रहा है तो आप इसको बना के खा सकती हैं, बहुत ही टेस्टी होती है। आप इसको स्टोर करके पंद्रह दिन तक भी रख सकती हैं। अगर आप इसको फ्रिज में रखेंगी तो आप इसको बीस से पच्चीस दिन तक भी यूज कर सकती हैं। आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के साथ खा सकती हैं, बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये लाल कलर के 500 ग्राम टमाटर ले लिए हैं मीडियम साइज़ के। अब हम टमाटरों को कट करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके डंठल को इस तरह से हटा देते हैं और इसमें से हम छोटे-छोटे पीस इसके कट कर लेंगे। इस तरह से हम सारे टमाटरों को कट करके तैयार कर लेंगे। और ये मैंने सारे टमाटरों को काट लिया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। और ये ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें अपने टमाटरों को डाल देते हैं और टमाटरों को अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देते हैं और आधी चम्मच नमक डाल देते हैं ताकि टमाटर जल्दी से पक जाएं। और अब हम जब जब तक पकाएंगे टमाटरों को, जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, यानी कि पूरी तरह से मैसी ना हो जाए, जब तक हम इनको पका लेंगे। और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। और अब हम इनको कवर करके पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद अब हम टमाटरों को चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकती हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए। अभी थोड़े बहुत टमाटर इसमें अभी कच्चे बचे हुए हैं, यानी पूरी तरह से मैश नहीं हुए। तो अब हम इनको फिर से कवर करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। और पाँच मिनट के बाद आप देख सकती हैं पूरी तरह से मैश हो गए हैं। और अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और ये टमाटर अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें भी सारे टमाटरों को डाल देते हैं। और अब हम जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसमें हम पानी का यूज नहीं करना है बिल्कुल भी। और जार का ढक्कन बंद करके अब इसको अच्छे से फाइन पेस्ट बना लेते हैं। देखिए इस तरह से हमें इसका फाइन पेस्ट बनाना है। और अब हम चलते हैं फिर से गैस की तरफ। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम चार चम्मच ऑयल डालेंगे। ये मैं अचार बना रही हूँ इसलिए मैं इसमें ऑयल का यूज ज़्यादा कर रही हूँ। ऑयल से क्या होता है कि ये जल्दी ख़राब भी नहीं होते हैं। तो आप इसको बीस पच्चीस दिन तक फ्रिज में रख के स्टोर भी कर सकती हैं। और ये ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम आधी चम्मच राई डालेंगे, आधी चम्मच कलौंजी डालेंगे और आधी चम्मच मेथी दाना और आधी चम्मच जीरा डालेंगे। अगर आपके पास इसमें से कोई भी खड़े मसाले नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकती हैं, तब भी बहुत टेस्टी अचार बनेगा। और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। और ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो ये मैंने यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कलियों को इस तरह से चॉप कर लिया है। आप चाहें तो पेस्ट भी ले सकती हैं। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, बट इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो इसको अच्छे से मिक्स करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो जो हमने टमाटरों का पेस्ट लिया है उसको हम इसमें डाल देते हैं और उसको भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, नहीं तो अचार हमारा जल जाएगा। और अब हम इसमें मसाले डालेंगे तो एक चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। नमक हमें हिसाब से ही डालना है क्योंकि हमने आधा चम्मच नमक पहले भी डाल दिया था। ये हम अचार बना रहे हैं इसलिए इसमें मसाले ज़्यादा यूज कर रहे हैं। आप चाहे तो इसमें कम मसाले भी यूज कर सकती हैं। और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट तक फ्राई कर लेते हैं। और दो मिनट के बाद अब हम इसमें विनेगर डालेंगे। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पर ये विनेगर ले लिया है, यानी कि सिरका। इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसको जब तक पकाएंगे जब तक इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ना दिखने लगे, जब तक हम इसको पका लेंगे। और चार से पाँच मिनट के बाद आप देख सकती हैं ये अच्छे से पक गए, यानी कि इनके ऊपर ऑयल दिख रहा है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। वाजिब आप देख सकती हैं कितनी ही यमी लग रही है देखने में। तो आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठे, चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होती है खाने में। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।